नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों के सामने एक नए कंपनी के साथ आए हैं। तो I hope आप लोग एंजॉय करते होंगे। और चलिए तो हम लोग ज़्यादा देर नहीं करते हुए हम एक नए वैकेंसी के बारे में जानते हैं जो कि आईआईटी मद्रास से निकला है। ठीक है, तो हम लोग डायरेक्ट नोटिफिकेशन पर जाते हैं क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं लगा सकते हैं ना, बहुत सारे काम रहते हैं, तो डायरेक्ट नोटिफिकेशन पर चलते हैं। ठीक है, देखते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं Indian Institute of Technology Madras, okay, Chennai, they have given. Okay, तो ये चेन्नई का है, मद्रास आईआईटी के लिए है। तो इसमें देखिए कौन कौन सा पोस्ट है, यहाँ देख सकते हैं। इसमें स्टाफ नर्स का है, ठीक है, असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर का, जूनियर सुपरिटेंडेंट का, जूनियर इंजीनियर का, जूनियर असिस्टेंट का, junior technician, junior technician maintenance के लिए भी है, टेलीफोन्स के टेक्नीशियन के लिए भी है और लाइब्रेरी टेक्नीशियन के लिए है। देख सकते हैं पोस्ट सब कितना कितना टोटल पोस्ट है, तीन तीन दस एक तीस, मतलब जूनियर असिस्टेंट का बहुत ज़्यादा है, थर्टी है। उसके बाद जूनियर टेक्नीशियन का भी थर्टी फोर है। तो हम लोग देख सकते हैं कितना टोटल पोस्ट है, तो सब देख सकते हैं। और इसमें कहा गया है एनबी में two post at pay matrix level three are reserve for PWD, मतलब हैंडीकैप पर्सन के लिए भी इसमें रिजर्व रखा गया है। तो इसमें देख सकते हैं क्या क्या नोटिफिकेशन मतलब क्वालिफिकेशन चाहिए। स्टाफ नर्स के लिए B.Sc in nursing with sixty percent और equivalent CGPA with two years of relevant experience होना चाहिए, या नहीं तो three years diploma in nursing and midwifery with sixty percent mark और equivalent CGPA with five years of relevant experience होना चाहिए स्टाफ नर्स के लिए। असिस्टेंट सिक्योरिटी ऑफिसर के लिए बैचलर डिग्री चाहिए जिसमें सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। और इसमें रहना चाहिए कि एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से आप पास हो with military, police, NCC, fire fighting training with and six year of relevant experience भी चाहिए इसके लिए। तो ये सब सारा होना चाहिए। और आपको राइड राइड लाइट व्हीकल आना चाहिए, मोटरसाइकिल जैसे हो गया। और जूनियर सुपरिटेंडेंट के लिए देखेंगे तो इसमें भी bachelor degree in art and science के लिए आया है। तो इसमें यानी तो ह्यूमैनिटीज़ इंक्लूडिंग कॉमर्स, कॉमर्स का भी इसमें आप लोग भर सकते हैं जो किए हुए हैं उससे ग्रेजुएट। तो उसके साथ सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए, ठीक है। और सिक्स ईयर का एडमिनिस्ट्रेटिव एक्सपीरियंस भी होना चाहिए, ठीक है। तो उसके बाद फिर नेक्स्ट देखते हैं जूनियर इंजीनियर। जूनियर इंजीनियर के लिए है डिग्री होना चाहिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में और सिक्सटी परसेंट मार्क होना चाहिए और दो इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए, या नहीं तो तीन साल का डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में होना चाहिए और फाइव इयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए। दोनों में से किसी एक चीज़ रहेगा तो आपका काम बन जाएगा। उसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी चाहिए। Applicant should have a supervisor competency certificate. ये एक सर्टिफिकेट है जो कि आपको सर्टिफिकेट होना चाहिए। Electrical C licence for operating voltage of minimum 11 kilo volt. तो ये एसेंशियल क्वालिफिकेशन भी मांग रहा है, तो देख लीजिएगा आप लोग। उसके बाद बैचलर डिग्री इन साइंस किसके लिए? जूनियर असिस्टेंट के लिए, साइंस, आर्ट्स और ह्यूमैनिटीज़ के लिए, और कॉमर्स भी इसमें भर सकते हैं। तो ये सब सारा होना चाहिए डिटेल। उसके बाद टेक्नीशियन का हम लोग देखते हैं। सिविल का तीन है और केमिस्ट्री का तीन है, मैकेनिकल का ट्वेल्व है, E C E and E I double E इस सब के लिए ट्वेल्व है, बायोलॉजी लाइफ साइंस के लिए वन है, बायोटेक्नोलॉजी बायोमेडिकल के लिए वन है, फिजिक्स के लिए दो है। तो इसका क्वालिफिकेशन भी आप देख सकते हैं, तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए, ठीक है, और बी एस या नहीं तो B.Sc होना चाहिए रिलेवेंट स्ट्रीम में, ठीक है, या नहीं तो आपको plus two with two years I T I course होना चाहिए और सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। उसके लिए उसके साथ में दो साल का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। Candidates desirous to apply for more than one stream should submit separate application for each stream. मतलब कि जो भी जितना भी आप पोस्ट के लिए भर रहे हैं उसके लिए सेपरेट सेपरेट आपको रजिस्ट्रेशन करके आपको भरना होगा। उसके बाद देखते हैं जूनियर टेक्नीशियन के लिए मेंटेनेंस के लिए सिविल इंजीनियर का और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए है। इसमें दो पोस्ट है सिविल का, चार पोस्ट है इलेक्ट्रिकल का। तो इसमें मांगा है तीन साल का diploma civil engineering, electrical engineering, ठीक है, और या नहीं तो आपके पास प्लस टू और दो इयर्स का आईटीआई कोर्स होना चाहिए रिलेवेंट ट्रेड्स के लिए, और टू इयर्स का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। उसके बाद देखते हैं जूनियर टेक्नीशियन के लिए टेलीफोन्स के लिए three years diploma in ECE या नहीं तो सीएसई और equivalent with least sixty percent marks और equivalent CGPA from a recognised university institute से होना चाहिए, तो आप लोग भर सकते हैं। उसके बाद यहाँ देख सकते हैं bachelor degree in any discipline, okay, देख सकते हैं लाइब्रेरी के लिए है, तो ये देख सकते हैं हम लोग bachelor degree in with M lib S C scientist M Lis, ठीक है, with sixty percent equivalent C G P A from recognised university से होना चाहिए। Computer application for creation document का उसके पास डिजायरेबल है। तो ये सारी चीज़ आप देख लीजिए, ठीक है, अच्छे से। और और इसमें क्या है कि ये इसको भरने के लिए कैंडिडेट का इंस्ट्रक्शन है कि इसमें इंडियन का सिटीजन होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें सारा डिटेल सब पढ़ लीजिएगा, ठीक है, ज़्यादा टाइम नहीं ले सकते हैं इसको। जो सब है बेसिक चीज़ है, हम लोग बता देते हैं क्या क्या कितने सीट है और इसको ऑनलाइन मोड से हम लोग फिलअप करेंगे। ये इसका वेबसाइट रहा, candidate should have apply online only in the website, this one website, ठीक है। तो जा कर के आप लोग फिलअप कर सकते हैं और भी सारा डिटेल्स डिटेल्स आप लोग देख सकते हैं ये सारा चीज़, ठीक है। तो ये सारा चीज़ है। एप्लीकेशन फ़ी देख लीजिए, जनरल के लिए तीन सौ रुपये है, बाकी S C S T P W D और वोमेन के लिए फ्री है, ठीक है, इसके लिए कोई फ़ी नहीं है। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग भरे इसमें और इसका लाभ उठाए, क्योंकि ये अपॉर्चुनिटी जल्दी नहीं मिल पाती है आईआईटी के लिए। जिसको टीचिंग में इंटरेस्टेड है या नहीं तो अच्छे रेपुटेटेड में जॉब के लिए ज़रूरत है तो वो लोग इसमें अच्छे से भर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें भर करके इसका लास्ट डेट देख सकते हैं, लास्ट डेट कब है, तेईस आठ दो हज़ार इक्कीस को पाँच बजे तक है शाम में, ठीक है। स्टार्टिंग डेट तो आपको दिख रहा है इक्कीस सात दो हज़ार इक्कीस से है। तो ये आपका रहा एप्लीकेशन, ठीक है। तो इतना ही था आज के लिए। तो आप लोग I hope आप।